कि अब यह व्रिवन आयम नमीन कुमार और एक कंपनी है जो कि हमने जैसे फ्रिज या फिर हम जब रेफ्रिजेटर या फिर हम एसी जब यूज करते हैं तो उसके पीछे हम लोग कोपर की वाइरिंग देखते हैं कोपर के पाइप की तो उसको हम बोलते हैं कंडेंसर कोईल्स और साथ में इवेप कोईल्स इसी टाइप के जो कंडेंसर कोईल्स बनाने का जो एक कंपनी काम करती है जो की राजस्तान बेज़्ट है वह आये स्टॉक मार्केट से पैसे उठाने का ट्राइग कर रही है आई प्यों के थूट इस कंपनी की हम इस वीडियो के थूट एक ट लोट साथ आपको 14,300 रुपे की जड़ने वाले एट लिस्ट एक आई प्यों के लिए लिए यहां पर कंपनी जो टोटल 341 करोड रुपीज उठाने की तुराई कर रही है इस आई प्यों के थूट और जो पूरी वेल्यो लगाई है कंपनी ने खुद की वो है 309 करोड आज के दिन किस तरीके से फ्यूटर में उपरेशन कर सकती है इतनी बड़ी होने के बावचूद भी नेक्स अप देख लेते हैं कि कंपनी के जो पर्मोटर लोग है उनके पास में 94% शेरोल्डिंग थी IPO से पहले और यहां पर offer for sale मतलब कंपनी के लोग कुछ भी अपने शे निकाल रहे मार्केट में जितने में डिक्री हैं बाई देस से भी पाल देख लेते हैं कि कंपनी जो पैसे उठाना चारे ब क्यूं उठाना चारी रीजन कए तो में उप्नि को निने कंपनी46 कंपनी खोलनी है वहाँ पर उसके लिए इस subsidiary company के लिए so ultimately इस ये company को लिए क्योंकि completely holy on subsidiary है पूरी की पूरी इसी company की छोटी हिस्सा है तो बहुत देखा जाए तो उसे टेक्सल टेक्स रिलेटर जो purposes होते हैं उनके लिए नई subsidiaries खोली है ताकि differentiate किया जा सके दोनों business के अंदर में वरना इसी company के साथ में भी ये काम किया जा सकता था बट कुछ purposes के लिए अलग से company खोल दी जाती है तो ये पूरी completely holy on subsidiary है इसके नदर में company को पैसा लगाना है उसके लिए पैसा उठा रही है stock market से so basic reasons यहाँ पर सबसीडरी में लगने वाला है यहाँ पर आज के दिन में चुक करता धरता है उनका नाम है संतोस कुमार यादव जी जिनके पास में इस company का 43% शेर उल्टिंग थी IPO से पहले और IPO के बाद में भी अच्छी पास में रह जाने वाली है वही में करता धरता इस company के है अब यहाँ पर बात करें इवेपोरेटर कोईल्स और कंडेंसर कोई दो टाइप के कोईल्स यहाँ पर हमको देखने को मिल रही है अब यह दोनों कोईल्स क्या काम करती है हम लोग जब भी कोई AC वगरा यूज गरते हैं तो अब हमको देखने मिलती है कि हम लोग जो यह फिन हैं उनके अंदर में देखा होगा कि कमरे एक बाहर जो एक प्रॉट्क लगा रहता है उन के कोलो होती है तो अंदर वाले जो उसके पेनल में लगा रहता है वो ऑद새 Penal और जो बाहर वाले जो कोईल है वो हीट को बाहर फैंकती है तो एक तो करती है क्या करती है हीट को अब्जर्व करती है कंडेंसर ओयल उस जो हीट अब्जर्व की है उसको बाहर फैंकने का काम करती है जो बाहर लगी रहती है तो यह दो कोईल्स दोनों ही कोईल्स जो ही कंपन तो अब हमने यह देख लिया कि company जो है havoc industry में काम करती है जिसको havoc industry का full form होता है heating जो evaporators, AC और साथ में एक और R का भी नाम होता है and R that is refrigerator तो havoc and R के अंदर में company काम करती है so basically अगर देखा जाए तो sorry यह जो वी था है वक के अंदर में यह ventilation था heating, ventilation, AC और refrigeration इस इंडरेस्टर में काम करती है तो इसके लिए एक बहुत ही main जो product है जो कि यह coils हैं यह company manufacture करती है यहां पर और main revenue वहीं से आ रहा है आज के दिन company के उपर में कुछ खास cases बगेरा नहीं है direct tax related कुछ cases company के अंदर में हैं का contingent liability के बात करते हैं तो 21 करोड रुपए का कासपास में company फिर contingent liability है जो कि future में हो सकता किस्मत खराब हो तो वह खर्चा सकता है group company के लिए guarantee की दे दी हो तो वहाँ पर खर्चा सकता है तो किस्मत खराब होती तो खर्चे आ सकते हैं company ने आज के दिन loan भी दे रखा है किसको दे रखा है के एनर है वह products and private limited को कित्ते करोड का 36 करोड रुपए का loan भी दे रखा है next देख लेते हैं यहाँ पर के company कब से शुरू हुई है तो यहाँ पर 2017 के अंदर में company की शुरुवात की गई थी उसके बाद में 2018 के अंदर में company 2017 के अंदर में इन्होंने पहला plant अपना लगा लिया था यहाँ के अंदर में company नए lines की जो हम लोग देखते हैं refrigeration को पीछे कई जो बड़े heating जो होते हैं उनके अंदर में जो पाइप्स लगी होते हैं पीछे जो एक जाल लगा था पाइपों का copper की पाइपों का या फिर aluminum की पाइप का उनकी sizes जो होते हैं उनके साथ में बनाना स् साथ करें 2021-2022 के अंदर में 2023 के अंदर में आके company ने फिर अपने जो private limited company थी 2023 थे पहले तक 2023 के अंदर में company ने अपना नाम चेंज करके limited company कर लिया limited company को अब लोगों से पैसा उठाना है private limited मतलब company को लोगों से पैसा नहीं उठाना है जनता से पैसा नहीं उठाना है जनता से ग्रिंट में ही तरह कर रहे हैं जिस तरीके से कंपनिया क्याम दो प्रॉडक्शन लाइन में ज्यदर लोग काम कर रहे हैं आज के दिन जितने भी प्रॉपर्टीज कंपनी यूज कर रही वेर हाउस के लिए whatever जो वो सारी किरायेपे हैं बट जो वो प्रोपर्टीस हैं वो Rीको इंड़स्ट्टेल राजस्तान के अंदर में रीको होता है राजस्तान इंड़स्ट्टेल क्रपूरेशन वर राइट तो रीको के अंदर में आते हैं तो सारे के सारे कुछ 80-80-100 सो साल के लिए इंडरस्ट्री को यहां पर किराये पर मिली हुई है प्रोपर्टी्सिर रिक्षों के अंटर मैं दो से कितना बहुत से बाइचा चार चार आजार उपए चाराजार उपए क्या ही किरा यह वो भी इतनी बड़ी प्रोपर्टी के लिए यह चो कंपनी जो भी लोगो यूज करती है के नार हीट डॉलर्स का है जो कि जिस तरीके से बढ़ रहा है उपर की साइड में तो ये अंदधा लगा है 2029 तक ये जो इंड़स्ट्री है वो 20 बिलियन डॉलर्स की हो जाएगी जिसके अब ये कंपनी ओलरी जो दूसरी इंड़स्ट्री है उनका मार्केट तो छीनी सकती है साथ में इसकुष्ट के ने को अगया है वहां ने वाल बतगत है इसको बूलर्स काम करें तब ही तो company ने बोला कि हम नहीं सबसीडरी खोल रहे हैं सबसीडरी के अंदर में नहीं फेक्टरी खोलेंगे इन जो manufacturing प्लांट है वो लगाएने वाले और उसके अंदर में यह इसी टाइप का काम हम लोग करने वाले हैं क्योंकि यह अगे फ्यूचर के अंदर में यह 95 क्या सपास में चली जाएगी तो अक्सेसिव वर्क कंपनी के पास में आ रहे है विकोज इंडस्टी जो है बहुत ही भैंकर तरीके से बढ़ रही है डिमांड बहुत ही ज्यादा चल रही है आसके दिम कंपनी का अगर में लिगर देखते है कि इसके अलवा अगर टोप 10 किसल में 72 पर से डिवाउनीस से आजह थ our टो टैन कस्टमर से रेवनियो संटों पास लम्बे समय तक के यूप कि लिए उसे ले जिए फिर घर वाले करिदन है जो धर पमें जो यूझ होए वाले कोईल संब्स होुम संब्सक्रेन हो इंके तो एक drive रखी होगी तो वो जहां drive रखी हुई है उसको उनको हम बोलते हैं data centers data centers के अंदर में company का 50 15 परसेंट जो है वो खर्च होता है क्योंकि data centers जब वो एक CPU होते हैं computer type ही होते हैं वो क्या करते हैं 24 गंटे काम करते हैं तो उनको ठंडा रखना पड़ता है थंडा रखने के लिए रेफ्रिजेटर के जुड़त पड़ती है दूसरा commercial air conditioning दूसरी जैसे hospitals हो गए hotels हो गए या इंडर्स्टीज ये बड़े-बड़े malls हो गए तो commercialization की विजए से 70% वहां से आता है तू और जो घरों में जो आता है यूज वाली उससे दो परसेंट ही इनका production घरों वाले AC या एफ्रिजेशर के हमतिर वे यूज होता है बाकि vehicles में भी यूज होता है अब अगर मैंने आपको साथ फोटो नहीं दिखाई थी किस टाइप से यह जो इंडर्स्टी है वो दिखती है तो यहां पर अपने को देखने को मिलेगा इस रख कि आपने कोई देखी होंगी जैसे अगर AC या फिर आप लोग अपने जो फ्रीज होता है फ्रीज के पीछे लगी रहती है नेक्स्ट अब एक पाथ थोड़ा सम आरच पी पर नजर डाले तें बेलेंशीट को लेकर के तो यहां पर सबसे पहले कितना पैसा कंपनी में लगा हुए है तेट इस अराउंड दो सो अठ्यावन क्रोड रुपे लगे हुए जो कि पिछले साल ही पिछले सा पिछले साल तक 59 क्रोड रुपी छी लगे वे ते इस साल 131 क्रोड रुपे ओर लगे हैं कंपनी में इन्वेस्टर की साइड से और लोन भी कंप्री ने अच्छा कसा लिया जो कि लॉंग टम लोन जिसको बोलते हैं तो 30 क्रोड का लॉंग टम लोन की अगर बात करते हैं तो लीज लाइबिलिटी जिसको हम बोलते हैं इसको हमें इसी साल 16 करोड रुपे पेमेंट करना है साथ में जो कमपनी में अल्टीमेटल पैसा 258 करोड रुपीज लगागा अब कहां कहां लगागा उसके अगर बात करते हैं तो मेंली जो प्रोपर्टी प्लांट और इक्युप्मेंट्ट जो कमपीने खड़ा करगा पुरा इंडस्ट्री खड़ा करगा उसमें 11 क्लोड रुपए लगे में 52 क्रोड रोपीज और 10 क्रोड रोपीज cash and equivalent पड़ा हुआ है अब यहां पे जो mainly मेरे वो concern नजर आ रहा है वो है right of use of assets जो के लिए जो किराये पे जो सामान खरीदा है उसके उपर में बहुत ज़्यादा पैसा company ने खर्च किया है इस साल बहुत ही ज़्यादा पैसा कर्च किया है उस जो और अभी भी इस जो जीतना IPO से पैसा उठाने वाले वह maximum पैसा वहीं पर खर्च होने वाला है तो company subsidiary पर बहुत ही ज़्यादा खर्चा कर रही है यहां पर next अगर हम कमाई की बात करते हैं तो यहां पर पिछले साल जो company ने revenue generate किया था 2747 क्रोड किया था इस साल 308 क्रोड रुपे के आसपास में कर दिया जो कि अगर increase देखा जाए यहां पर तो लगबग कितना increase देखने मिला 20% का revenue increase देखने को मिल रहा है अकर net profits की बात करते हैं त 30 क्रोड से बढ़ करके 49 क्रोड रुपे हो गए तो revenue में इंक्रीज है साथ में ही net profits में इंक्रीज है तो यहां पर एक अच्छा-कासा market में increase देखने को मिल रहा है next अगर हम लोग cash flow के बात करते हैं तो company cash flow से भी पैसा generate कर रही है that is around 19 क्रोड रुपी 18 क्रोड रुपे से 19 क्रोड रुपे इस साल cash generate हुआ है तो cash generate हो रहा है company अपने आपको बहुत ही ज्यादा time के साथ में बढ़ा भी करती जारी क्योंकि capacity utilization बहुत ज्यादा company का बढ़ रह अर्मी वाला मौसम चाहिए भाई अर्स गर्मियों का मौसम है तो सर्दी वाला मौसम चाहिए भाई तो पूरी इंडस्टी जो है वो पूरे इस शिफ्ट हो रही है जो की इन्वार्मेंटल जो जो calamities है उनसे अपने स्थीरता की तरफ जा रही है कि हमें सारी सुविदाय है चाहिए भाई तो इंडिया में सारी सुविदाय है चाहिए तो फिर इंडस्टी बढ़ भी रही है नेक्स्ट अब देख लेते हैं थोड़ा सा कंपेर तो हम करने ही पाएंगी इस कंपनी को क्योंकि इस तरफ जो काम करने वाली कोई भी लिस्टेड कंपरी स्टॉक तो यह हो गया 33 का पी रिश्यो निकल के आ रहा है साथ में अगर हमनों पी बी रिश्यो के अगर बात करते हैं तो लेटेस डेटा के अकॉर्डिंग नेट वर्ट जो कंपनी लगा यह वह लगा है 131 करोड रुपए और और पैसे उठारी 341 करोड रुपीज यह कितना हो गया चार सो सतर राइट तो चार सो सतर कर दो इसको लगबक चार सो सतर तो यह उता है 2.7 का सो पी रिश्यो 33 का वैसे तो अच्छा नहीं माना जाता है बट एस देखा जारा कि इंडस्ट्री बहुत तेजी से बढ़ रही है रेविन्यूस भी ठीक ठाक चल रहे है फ्यूचर में भी इसके बहुत अच्छे रहने के चांसे हैं स्टॉक मार्केट में भी एक अपनी लिस्ट हो जागी तो इसकी रेप्यूटेशन बन जाए और इंटरनेशनल लेवल के ओपर भी एक अपना एक स्टेंडर क्रियेट कर लेगी तो इसके बाद में इसके पास अच्छे हैं बाकी अब मार्केट इसको किस तरीके से वेल्यू देता है तो इसके मुझे लगता है कि शोट टर्म में भी मार्केट इसको अच्छी वेल्यू दे सकता है जो लोग यह जो लेके आने में मदद करते हैं आई प्यों को इंक आगर हम डेटा जो में डेटा सेंटर यहां पर आख़ते हैं यह कहीं भी पूरा डेटा रीडेबल ही नहीं है तो यह आई थेंक यह जो डेटा है इनको पूरा ठीक करके देना चाहिए दोबारा अपनी जो आरच भी उसको पब्लिश करना चीए कि अगर मार्केट से पैसा उठा रहे हो भी साड़े तीन सो क्रोड यह डेटा आप सामने दे रहे हो इस टाप की फाइल सामने दे रहे हो इसमें डेटा रीडेबल ही नहीं है अगर एक सब रीड नहीं हो रहा है यहा हो है यहां पर पता नहीं क्या है लिखा हो है तो इस कंपनी को अपने जो भी है प्रध्यान देना पड़ेगा भाई तो यह गोतिक खतरनाक और भोतिक गंदी शानपंदी मेरे इस कंपनी से रिगार्डिंग लगी लगी देट सोल बागे कल मेरते हैं नए इंप्रेंट